Welcome to our channel eddy education. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दांत के बारे में, यानी कि teeth. दांत किस प्रकार से हमारे लिए उपयोगी है, महत्वपूर्ण है और दांत में तरह-तरह की समस्याएं क्यों उत्पन्न हो जाती हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग इस वीडियो में जानकारी लेंगे। जैसा कि आपको बता दें, दांत जो होता है भोजन को काटने, चबाने और पचाने तक का कार्य करता है। और सबसे बड़ी बात दांत की बता दें, दांत की इतनी बड़ी भूमिका होती है हमारे अंतर्गत कि अगर मनुष्य को दांत ना हो तो हम आसानी से बोल नहीं सकते हैं। बोलेंगे लेकिन चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। जब हम लोग जन्म लेते हैं दांत उसी समय से हमें नहीं रहते हैं, बिना दांत के ही हम लोग क्या करते हैं, जन्म लेते हैं। और जब हम लोग थोड़े बड़े हो जाते हैं, लगभग जब हम लोग तीन साल के हो जाते हैं तो हमारे दांत आने क्या हो जाते हैं, शुरू हो जाते हैं। दांत जो हैं उगने लगते हैं, निकलने लगते हैं। और जब हम लोग तीन साल के उम्र तक लगभग हमें बीस दांत निकल आते हैं, बीस दांत हमारे पास लगभग हो जाते हैं। लेकिन आपको बता दें कि ये जो दांत होते हैं मिल्क teeth के नाम से जाने जाते हैं, दूधिया दांत के नाम से जाने जाते हैं। ये जो दांत होते हैं टेम्पररी teeth होते हैं, ये आगे चल के क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं। ये अ-, अस्थायी दांत के नाम से जाने जाते हैं, ये अस्थायी नहीं होते हैं। जब हम लोग थोड़े बड़े होते हैं ये दांत हमारे क्या होने लगते हैं, टूटने लगते हैं और इनके जगह पर नए दांत आने लगते हैं। ज्यों ही हमारे दूधीले दांत टूटने शुरू होते हैं, टूटने लगते हैं, तो इनको जगह देने के लिए परमानेंट teeth आते हैं, यानी कि हमें अस्थाई दांत आ जाते हैं, जो कि एक लंबे एज तक हमारी साथ देते हैं और हमारे भूमिका को निभाते हैं, हमें तरह-तरह की मदद करते हैं। आपके जानकारी के लिए एक और बात कि एक वयस्क मनुष्य के पास टोटल यानी कि कुल बत्तीस दांत होते हैं। इसके बाद हम लोग काइंड्स ऑफ teeth यानी कि दांत के प्रकार के बारे में जानेंगे कि दांत आखिर कुल कितने प्रकार के होते हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं। तो आपको बता दें कि दांत के कुल चार प्रकार होते हैं। Teeth are of mainly four types. इन चारों के नाम निम्न हैं। पहला इंसीजर, दूसरा कैनिन, तीसरा premolar, चौथा मोलर। अब इन चारों के बारे में हम लोग संक्षिप्त जानकारी लेंगे कि आखिर ये चारों किस प्रकार के दांत होते हैं। तो आइए, इंसीजर यानी कि ये चार होते हैं। इनका मुख्य कार्य होता है भोजन को काटने का और चबाने का। इंसीजर मतलब होता है छेदक, यानी कि incisor teeth का मतलब क्या हो गया, छेदक दांत। ये भोजन को क्या करते हैं, तो काटने का और चबाने का कार्य करते हैं। इसके बाद कैनिन्स, कैनिन्स जो होते हैं दो ऊपर के जबड़े में होते हैं और दो नीचे के जबड़े में होते हैं। कैनिन्स teeth का मतलब होता है कुकरीय दांत। ये बहुत ही शार्प होते हैं, ये भोजन को फाड़ने का काम करते हैं और ये नुकीले भी होते हैं। इसके बाद premolar, ये चार ऊपर के जबड़े में होते हैं और चार नीचे के जबड़े में होते हैं और ये बिल्कुल समतल होते हैं। premolar का मतलब होता है अग्र दाढ़। ये जो होते हैं भोजन को चबाने का कार्य करते हैं, भोजन को चबाने और तोड़ने का कार्य करते हैं। इसके बाद मोलर्स, ये एक वयस्क मनुष्य में टोटल मिलाकर बारह की संख्या में होते हैं। ये भोजन को चबाने और पीसने का कार्य करते हैं। मोलर्स का मतलब होता है चवर्णक, और इसको और आसानी से समझना चाहें तो इसको हम कह सकते हैं चहुआ का दांत। अब हम लोग दांत को कैसे सुरक्षित रखेंगे उसके बारे में जानेंगे, दांत की देखभाल कैसे करेंगे इसके बारे में। तो सबसे पहले आपको बता दें कि दांत को सुरक्षित रखने के लिए, दांत को स्वस्थ रखने के लिए, स्वच्छ रखने के लिए कम से कम दिन में दो बार हमें दातुन करना चाहिए, खाने के पहले और खाने के बाद। ध्यान रहे, दातुन करते समय दांत के अगल-बगल, ऊपर नीचे हर तरह से सफाई होनी चाहिए। इसके बाद दांत के सफाई के बाद हमें अपने जिह्वा यानी कि जीभ की भी सफाई करनी चाहिए। बहुत सभी लोगों के दांतों के बीच में गैप रहता है, यानी कि खाली जगह रहता है, उसका भी हमें ध्यान रखना चाहिए और उसे अच्छे से साफ करना चाहिए, न कि उसे साफ करने के लिए किसी भी नुकीले वस्तु का प्रयोग करना चाहिए। अगर नुकीले वस्तु का प्रयोग करते हैं तो हो सकता है कि हमें प्रॉब्लम उत्पन्न हो जाए। दांत को स्वस्थ रखने के लिए हमें तरह-तरह का साग, सब्जी, फल और कैल्शियम युक्त भोजन यानी कि दूध का प्रयोग करना पड़ेगा। मीठा और चॉकलेट का हमें ज़्यादा प्रयोग नहीं करना चाहिए, नहीं तो हमारे दांत में सड़न उत्पन्न हो सकता है, दांत हमारा सड़ने लग सकता है। दांत को सड़ने से बचाने के लिए हमें तरह-तरह का मीठा पेय पदार्थ का भी सेवन नहीं करना चाहिए। कम से कम प्रयास करना चाहिए कि मीठा पदार्थ का सेवन करें। और दांत का चेकअप कराने के लिए रेगुलरली हमें डेंटिस्ट से यानी कि दांत के डॉक्टर से संपर्क करते रहना चाहिए कि दांत में हमें तरह-तरह का समस्या तो नहीं हो रहा है, तरह-तरह का परेशानी तो नहीं हो रहा है। नहीं तो हो सकता है दांत हमारा पीला हो और हमारे दांत के अंदर खोखला बन जाए, खोड़ीला बन जाए और हमें आगे चलकर तरह-तरह की समस्याएं उत्पन्न हो सकें।
तो ये रही दांत के बारे में एक संक्षिप्त जानकारी। अगर आप सभी को हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में अवश्य बताएं कि हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा। सुझाव अवश्य व्यक्त करें। धन्यवाद।